आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, नीचे दी गई तालिका में आठ विभिन्न देशों में रहने वाले लोगों का विवरण तथा सभी देशों की प्रति व्यक्ति आय दर्शाया गया है। इन देशों की कुल जनसंख्या 200 करोड़ है। प्रति व्यक्ति आय बराबर देश का कुल सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी देश की जनसंख्या। हमें बताना है तीसरी सबसे कम प्रति व्यक्ति आय वाले देश की कुल सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी करोड़ों डॉलर में कितना है। तो हमें ये बताना है कि जो तीसरी सबसे कम प्रति व्यक्ति आय है उस देश की जीडीपी कितनी होगी। विकल्प एक दिया है एक लाख इक्यासी हजार नौ सौ, विकल्प दो दिया है एक लाख चौरासी सौ साठ, विकल्प तीन दिया है एक लाख पैंतालीस हजार दो सौ और विकल्प चार दिया है एक लाख चौसठ हजार पाँच सौ साठ। तो देखते हैं उत्तर क्या होगा। तो अगर हम दिए हुए सारणी में देख रहे हैं कि प्रति व्यक्ति आय कहाँ पे दर्शाया गया है हमें करोड़ डॉलर में इस कॉलम में, और अगर हम देखें तो हमें बोल रहा है तीसरी सबसे कम, तो सबसे कम इसमें से कौन सी है जो पांचवें नंबर के देश की है जो कि 2260 है। अगर हम दूसरी बात करें तो सातवें नंबर के देश जो है वो 3190 है प्रति व्यक्ति आय। और अगर हम तीसरी की बात करें तो जो चौथे नंबर का देश है इसका कितना है चार हजार एक सौ, चार हजार आठ सौ चालीस। तो ये क्या हुई हमारी तीसरी सबसे कम हुई। अब हमें यहाँ पे इसका कुल जीडीपी बताना है। तो हम देख रहे हैं प्रति व्यक्ति जीडीपी कितनी है 480, तो प्रति व्यक्ति आय कितनी है 480। और अगर हम इसको इस देश की कुल जनसंख्या के साथ गुणा कर दें तो हमें उस देश की जीडीपी मिल जाएगी कुल। तो कुल देश की जनसंख्या कितनी है हमें यहाँ पे दिया है 200, तो 200 का कितने परसेंट से गुणा करना पड़ेगा हमें 17% से गुणा करना पड़ेगा। तो ये हमें यहाँ की कुल जनसंख्या बता देगी। अब अगर हम इसे देखें तो 100 से ये कट जाएगा दो बार में, यहाँ पे हमें मिलेगा 4840 गुणे 17 का गुणा अगर 2 से करेंगे तो 34 मिलेगा। अगर हम इन दोनों का गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा एक लाख चौंसठ हजार पाँच सौ साठ करोड़ डॉलर में। तो इसका मतलब पूछे गए प्रश्न का जो उत्तर होगा वो होगा विकल्प चार। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।